बिग बॉस क्या विवियन डिसेना को सपोर्ट कर रहे हैं या फिर पूरे घरवालों को विवियन के अगेंस्ट कर रहे हैं एक्ता कपूर ने विवियन की क्लास क्यों लगाई है चलिए जरा बात करते हैं इस बैटर पर एकता कपुर आती है और वो कहती है कि विवियन आपको मैंने लॉंच किया और आठ साल बाद आप इस शो पे आए आप क्या उमीद करते हैं कि लोग आपको एक सराखों पर बिठा दें क्या चाहते क्या है आप आपका जो एटिट्यूड है बात करने का विवियन ने का मैंने ऐसा कभी नहीं कहा कि कोई मुझे सराखों पर बिठा है एकता जी का कहना है कि नहीं आप कोशिस करते हैं कि लोग आपको सराखों पर बिठा के रखें क्योंकि जिस तरीके से आप बात करते हैं जिस टोन में आप बात करते हैं आप बार बार कहते हैं मैं वो मिला है कि मैंने इतने साल काम किये हैं, मैंने इतने साल काम किये हैं, यह बाते कहता है वो, और यहां से उसकी इगो दिखती है, हाला कि आजकल वो बिल्कुल normal हो गया है आजकल उसका जो तेवर है वो बिल्कुल change सा न जा रहाता है बलकि अब तो लोगों को विविन पसंद आने लग गया है पहले उसका ego दिखता था लेकिन अभी उसका ego नहीं दिखता है मेकर्स जो है वो continue विविन को सपोर्ट किये जा रहे हैं continue विविन को सपोर्ट कर लें time of god आप देख लो एक बारी तो विविन बनाई ही दूसरी बार मेकर्स ने फिर से विविन को बना दिया वहां पे अगर विविन ही खुद चाहता तो केवी को बना सकता था अगर उसको दोस्ती निभाने का इतना ही शौक था तो वहां पे केवी को बना देता कि चल भाई केवी मेरा दोस्त है और बिग बोस मैंने ये फैसला किया है कि केवी को मैं time of god बनाता हूँ लेकिन विविन को भी वहां पे थोड़ा सा बचना था और इसलिए विविन नहीं बनाया वो बिग बोस पे डाल दिया और बिग बोस भी अगर चाहते न तो बिग बोस भी बना सकते थे दोनों में से किसी को बिग बोस को एक टास करा देते दोनों में से जो जीता वो घर का नया time of god बन जाता लेकिन नहीं बिग बॉस ऐसा नहीं किया बिग बॉस नहीं किया ये कि विवेन को वापस से time of god बना दिया तो जो घरवाले हैं जो पहले से अगेंस्ट हुए पड़े हैं अब तो वो और भी ज़्यादा अगेंस्ट हो गए क्योंकि बिग बॉस continue विवेन को support किये जा रहे हैं और इससे हो ये रहा है कि विवेन के जो दुस्मन है वो ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं जो घरवाले हैं जिस तरीके से सारा आज कह रहे थी कि ये unfair है unfair है कल के episode में सारे घरवाली ये महसूस कर रहे हैं कि unfair तो हो रहा ह हमारे साथ लेकिन ये बात कोई कहा नहीं रहा है लोग लड़के से रहें विवेन से वो बिग बॉस से तो लड़ने जाएंगे नहीं क्योंकि बिग बॉस आप unfair कर रहे हो वो विवेन से लड़ रहे है तो सारे घरवालों को विवेन के against तयार किया जा रहा है और इसलिए व विवेन डिसेना सामने खड़ा है ये मेकर्स की पूरी सोच है पूरी प्लानिंग और इसलिए एक्ता कपूर आती है और वो कहती है कि आप घर के जो मुद्दे हैं उसमें इन्वाल्व नहीं हो रहे हो हाँ ये भी हमने देखा है कि वीवेन इन्वाल्व हाला कि आज कल हो र मेकर्स का बेसिकली कि कहते हैं तो मेकर्स पूरा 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 पाटेशेक्ट करने रहे हैं